Welcome to OnlyIAS, स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। International Relations के करंट अफेयर्स के रिवीजन का ये हमारा छठा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम फरवरी महीने के इंटरनेशनल रिलेशन के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का first important article
ASEAN digital ministers के बारे में है। सेकेंड आसियान डिजिटल मिनिस्टर्स की मीटिंग अभी हाल ही में हुई, जिसमें India भी शामिल रहा। ये एक वर्चुअल प्लेटफॉर्म के माध्यम से कंडक्ट किया गया। मैं आपको बता दूं कि ADGMIN ये जो एनुअल मीटिंग है, ये आसियान के 10 जो देश हैं उनके टेलीकॉम मिनिस्टर्स की मीटिंग होती है, जिसमें शामिल होते हैं उनके जो अदर मेंबर्स हैं, डायलॉग पार्टनर्स हैं, उनकी भी टेलीकॉम मिनिस्टर्स। डायलॉग पार्टनर्स में आ जाते हैं Australia, Canada, China, EU, India, Japan, Republic of Korea, New Zealand, Russia, UK और यूएस। इन सभी लोगों के टेलीकॉम मिनिस्टर्स भी इसमें हिस्सा लेते हैं। India ASEAN digital work plan 2022 की बात करते हैं। इस मीटिंग के दौरान कई सारे मुद्दों पर बातचीत की गई। उसी दौरान ये भी बात हुई कि डिजिटल कोऑपरेशन रीजनल लेवल पर बढ़ाया जाएगा, मतलब ये सभी देश आपस में अपने कोऑपरेशन को एनहेंस करेंगे ताकि डिजिटल इंक्लूजन और इंटीग्रेशन को बढ़ावा मिले। In between India ASEAN digital work plan 2022 भी अप्रूव किया गया। इस वर्क प्लान के अकॉर्डिंग India के लिए एक ऐसा सिस्टम हम तैयार करने की कोशिश करेंगे आसियान के साथ मिलकर, जहां पर ऐसे मोबाइल हैंडसेट जिन्हें चुरा लिया जाता है उन्हें कॉम्बैट किया जा सके। Further wifi access network interface भी तैयार किया जाएगा ताकि पब्लिक इंटरनेट को पूरे भारत में पहुंचाया जा सके। कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी, नॉलेज शेयरिंग पे फोकस किया जाएगा उन सभी इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी वाले एरियाज में, यानी कि आईसीटी में, जहां पर दोनों देश आपस में कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। बात की जाएगी internet of things, 5G, advance satellite communication, cyber forensics और बाकी सब मुद्दों पर भी आसियान और India आपस में कोऑर्डिनेट करेंगे।
नेक्स्ट आर्टिकल अफ्रीकन यूनियन के बारे में है। अफ्रीकन यूनियन ने अभी हाल ही में बुर्किना फासो की जो मेंबरशिप है उसे सस्पेंड कर दिया है ऑर्गेनाइजेशन से या ऑर्गेनाइजेशन की एक्टिविटीज से, जब तक कि वहां पर कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर मेंटेन नहीं हो जाता। मैं आपको बता दूं कि अभी कुछ समय पहले वहां पर एक मिलिट्री कूप हुआ है जिसमें वहां की सरकार को उसके पद से हटा दिया गया है। अफ्रीकन यूनियन कोई पहली संस्था नहीं है जिसने बुर्किना फासो को सस्पेंड किया है। इसके पहले इकोवास भी ऐसा कर चुका है। इकोवास क्या है हम जानेंगे, ये पूरा मामला है क्या है वो भी जानेंगे, लेकिन उसके पहले आप लोकेशन देखिए बुर्किना फासो की। ये अफ्रीका का मैप और वेस्टर्न अफ्रीका में जो रेड कलर की कंट्री आपको दिख रही है ये है बुर्किना फासो। ये है लार्जर मैप, यहाँ पर है बुर्किना फासो। आसपास के देश आप देख सकते हैं, 2000 माली, कोट डिआइवर, घाना, बेनिन, यहाँ पर आपको नाइजीरिया भी दिख रहा है, ये नाइजर दिख रहा है, और भी देश आपको यहाँ पे सामने दिख ही रहे हैं। देखिए अफ्रीकन यूनियन क्या है ये हम जानेंगे, उसके पहले आप पूरा इशू समझ लीजिए। जनवरी 24 को जो रेबल सोल्जर्स थे उन्होंने वहां के प्रेसिडेंट रॉच मार्क क्रिश्चियन काबोरे को डिटेन कर लिया, उन्हें गिरफ्तार कर लिया, क्योंकि उनके खिलाफ काफी लंबे समय से लोग विरोध कर रहे थे कि वो वायलेंस को नहीं रोक पा रहे हैं देश में।
इसके बाद कुछ समय बाद देखा गया कि उन्होंने एक हैंड रिटन लेटर जारी किया वहां के प्रेसिडेंट ने कि मैं अपने पद से रिजाइन कर रहा हूं, और इसे ऑथेंटिक माना गया। जो मिलिट्री जुंटा है जिन्होंने वहां पे सरकार बना रखी है, उन्होंने सरकार को डिसॉल्व कर दिया, पार्लियामेंट को सस्पेंड कर दिया गया और कॉन्स्टिट्यूशन को भी रद्द कर दिया गया। उन्होंने ये कहा कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर को एक बार फिर से रीजनेबल टाइम फ्रेम में लेकर आएंगे। जो कूप है वो एक लेटेस्ट बाउट है बुर्किना फासो में जो चला आ रहा है। मैं आपको बता दूं कि 1960 में बुर्किना फासो को फ्रांस से आज़ादी मिली थी। मिस्टर काबोरे को 2015 में इलेक्ट किया गया था उनके पद पर। ठीक है, तो ये तो एक बैकग्राउंड आपने देख लिया कि अभी उन्हें उनके पद से हटा दिया गया है जब तक कि वो वहां की जो सिचुएशन है वो नॉर्मल नहीं हो जाती। बात करते हैं अफ्रीकन यूनियन के बारे में। ये एक कॉन्टिनेंटल यूनियन है जिसमें 55 देश आते हैं अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के। अफ्रीका के लगभग सारे ही देश इसका हिस्सा बन जाते हैं। कुछ ऐसे हिस्से जो अफ्रीका में हैं लेकिन यूरोपियन कंट्रीज के पोजीशन में हैं, उन्हें छोड़ दिया गया है। 26 मई 2001 को आदिस अबाबा यानी कि इथियोपिया में इस संस्था का निर्माण किया गया और इसे लॉन्च किया गया 9 जुलाई 2002 को साउथ अफ्रीका में। जो इंटेंशन था एयू का वो यही था कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकन यूनिटी यानी कि ओएयू को रिप्लेस कर दिया जाए, जिसे उन्नीस में ही बनाया गया था और इसमें 32 देश हिस्सा हुआ करते थे। एयू का जिस सेक्रेटेरिएट है, इसे आप अफ्रीकन यूनियन कमीशन भी बोल सकते हैं, वो आदिस अबाबा में ही है। अफ्रीकन यूनियन का एक एजेंडा है, एजेंडा 2063। एजेंडा 2063 अफ्रीका का एक ब्लूप्रिंट है जिसके माध्यम से वो अफ्रीका को ग्लोबल पावर हाउस बनाना चाहते हैं। मतलब एक ऐसा एरिया जो ग्लोब में सेंटर में आ जाए डेवलपमेंट के मामले में, बाकी चीजों में, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के मामले में, वो सेल्फ डिटर्मिनेशन अवेल कर सकें, फ्रीडम, प्रोग्रेस और कलेक्टिव प्रॉस्पेरिटी को इंश्योर कर सकें। बात करते हैं इकोवास के बारे में। इकोवास एक regional political and economic union है। जैसे कि हमने देखा कि जो यूरो अफ्रीकन यूनियन है उसमें तो अफ्रीका के लगभग सारे ही देश आ जाते हैं, लेकिन इकोवास में जो वेस्टर्न अफ्रीका है वहां के कई सारे देश आते हैं। वेस्ट अफ्रीका का ये एक संस्था है, यू कैन से 1975 में इसे एस्टैब्लिश किया गया था ट्रीटी ऑफ लागोस के माध्यम से। ये कलेक्टिव सेल्फ सफिशिएंसी को इंश्योर करने की कोशिश करते हैं। इस पूरे रीजन में इनके पास एक पीस कीपिंग फोर्स भी है और ये एक पिलर रीजनल ब्लॉक माना जाता है continent wide African economic committee यानी कि एईसी का। ठीक है, हमारा next article United Nations Commission on International Trade Law के बारे में है। इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 आया, वहां पे मेंशन किया गया कि जो इंसॉल्वेंसी लॉ कमेटी है उन्होंने अपनी रिपोर्ट में एक बात मेंशन की। उन्होंने रिकमेंड किया कि यूएन सिट्रल यानी कि United Nations Commission on International Trade Law के जो भी प्रावधान हैं उन्हें थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके India में अडॉप्ट कर लिया जाए ताकि फॉरेन एसेट्स को लेकर जो भी मामले हैं उन्हें इंसॉल्वेंसी प्रोसेस में लाया जा सके।
बात करते हैं इस लॉ के बारे में। इस लॉ को यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने 1966 में अडॉप्ट किया। ये काइंड ऑफ लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क है, मतलब एक ऐसा फ्रेमवर्क जिसे सभी देश अपने अपने हिसाब से मॉडिफाई करके इस्तेमाल कर सकते हैं। इस फ्रेमवर्क को अडॉप्ट किया गया है 49 कंट्रीज के द्वारा, जिसमें सिंगापुर, यूके, यूएस और साउथ अफ्रीका भी शामिल है। जो यूएन सिट्रल है ये फॉरेन प्रोफेशनल्स को, क्रेडिटर्स को अलाउ करता है कि वो जिस देश में काम कर रहे हैं वो डोमेस्टिक कोर्ट को एक्सेस कर सकते हैं। फर्दर वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं डोमेस्टिक इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स में भी। ये अलाउ करता है कि जो फॉरेन प्रोसीडिंग्स हैं उन्हें जो भी कोर्ट्स हैं संज्ञान मिले जब भी वो किसी अन्य देश के नेशनल्स के मामले को हैंडल कर रहे हों। ये कमीशन एक मतलब एनुअल सेशन करता है दो जगहों पे अल्टरनेटिवली, एक तो जो इनका हेडक्वार्टर है यूएन का जो हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में वहां पर, और दूसरा वियना इंटरनेशनल सेंटर जो वियना में है वहां पर। तो एक एक साल बदल बदल के वो यहाँ पे अपनी मीटिंग्स करते रहते हैं। हमारा हमारा नेक्स्ट आर्टिकल क्वाइट डिप्लोमेसी के बारे में है। क्वाइट मतलब शांत। हमें पता है कि राइट नाउ रशिया और यूक्रेन के बीच में टसल चल रहा है। यूक्रेन को नाटो मेंबर्स नाटो का हिस्सा बनाना चाहते हैं, रशिया ऐसा नहीं चाहता क्योंकि ऐसा होगा तो नाटो रशिया के बिल्कुल नजदीक पहुंच जाएगा, इसीलिए उसने अपनी मिलिट्री को, टैंक्स को मोबिलाइज कर दिया है यूक्रेन के बॉर्डर पे। मामला तलखी भरा है, ऐसा लग रहा है कहीं ऐसा ना हो कि रशिया यूक्रेन के ऊपर हमला कर दे, क्योंकि ऐसा होता है तो मामला बढ़ जाएगा। जब ये पूरा मामला यूएन में पहुंचा, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में, तो इंडिया का भी स्टैंड आया। इंडिया ने कहा कि हमें क्वाइट डिप्लोमेसी के माध्यम से पीसफुल रेजोल्यूशन के जरिए इसे रिजॉल्व कर लेना चाहिए। अब एक बड़ा सवाल आता है कि क्वाइट डिप्लोमेसी होती क्या है। क्वाइट डिप्लोमेसी का मतलब होता है सॉफ्टली सॉफ्टली, यानी कि धीमे धीमे जो भी गोल है उसे अचीव करना। देखिए होता क्या है कि जब दो देश आपस में कन्फ्रंटेशन में होते हैं तो मीडिया उस मामले को बहुत ज्यादा उछालता है। इससे होता यह है कि सिचुएशन बहुत ज्यादा खराब हो जाती है और बातचीत कर पाना पॉसिबल नहीं होता। जो क्वाइट डिप्लोमेसी होती है उसमें बेसिकली हम करते ये हैं कि मीडिया को दूर रखा जाता है, बैक चैनल से बातचीत की जाती है, जो भी इन्फ्लुएंसर्स हैं वो कोई प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज हो सकती हैं या फिर एनजीओज हो सकते हैं या फिर जो भी स्टेक होल्डर्स हैं जो धीमे धीमे बातचीत को आगे बढ़ा सकते हैं उन्हें इन्वॉल्व किया जाता है, इन्फ्लुएंस करके बिहेवियर को बदला जाता है, बातचीत करके निगोशिएशंस के माध्यम से। कई बार इसमें सीक्रेट निगोशिएशंस निगोशिएशंस भी इन्वॉल्व होते हैं। इंडिया और चाइना के बीच में भी क्वाइट डिप्लोमेसी का इस्तेमाल किया जाता है जब टेंशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं तो। और आसियान तो इस मामले में बहुत ही आगे है, वो क्वाइट डिप्लोमेसी के माध्यम से अपने बहुत सारे काम निकाल लेते हैं। तो ये एक अल्टरनेटिव मीन्स होता है जब हमें ऐसा लगे कि सीधे सीधे बातचीत कर पाना पॉसिबल नहीं है बिकॉज सेंटिमेंट बहुत हाइपर है, उस कंडीशन में बैक चैनल से बातचीत करके प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने की कोशिश की जाती है। That is quiet diplomacy. हमारा next article Indus water treaty के बारे में है। परमानेंट इंडस कमीशन की मीटिंग साल में एक बार होनी चाहिए, ड्यू है, लेकिन अभी तक कोई शेड्यूल नहीं आया। इंडस वाटर ट्रीटी 1960 में साइन की गई थी, जिससे इंडस नदी और उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनके पानी का बंटवारा भारत और पाकिस्तान में किया गया था। इस ट्रीटी को ब्रोकर्ड किया गया था वर्ल्ड बैंक के द्वारा, मतलब इसी ने इस ट्रीटी को करवाया था। इसके पहले कि हम आगे बढ़ें, इस ट्रीटी में शामिल छह नदियों की लोकेशन देखते हैं। ये है रिवर इंडस, ये है झेलम, यहां भी झेलम ही आ रही है, ये है चेनाब, ठीक है, ये है रावी, ये है ब्यास और ये है सतलुज। इनमें से तीन नदियां भारत के पास हैं, रावी, ब्यास और सतलुज। इनका एक्सक्लूसिव राइट भारत के पास है, मतलब इसमें पाकिस्तान का कोई लेना देना नहीं है। और जो ऊपर की ये तीन नदियां हैं जैसे कि इंडस, झेलम और चिनाब, इन तीन नदियों का पानी मिलता है पाकिस्तान को, ऑल्दो इनका भी 20% पानी भारत इस्तेमाल कर सकता है, मतलब इसका एक्सक्लूसिव राइट पाकिस्तान को नहीं है, जबकि रा-, रावी, ब्यास, सतलुज के पानी का एक्सक्लूसिव राइट भारत के पास है। तो इन नदियों की लोकेशन आपने देख ली, कौन सी नदियां शामिल हैं वो मैंने आपको बता दी हैं। देखिए इसके तहत जो ईस्टर्न नदियां हैं जैसे कि रावी, ब्यास, सतलुज जो भारत के पास हैं, एक्सक्लूसिव यूज के लिए अवेलेबल हैं। इंडस, झेलम, चिनाब पाकिस्तान के पास हैं। इस पानी का 20% हिस्सा India नॉन कंजम्पटिव नीड्स के लिए कर सकता है, जैसे कि इरिगेशन, स्टोरेज और इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन, मतलब कि बिजली बनाने के लिए भारत इन नदियों का इस्तेमाल कर सकता है। हालांकि कुछ डिजाइन एंड ऑपरेशन का क्राइटेरिया है जो इस कमीशन के द्वारा ही ऑपरेट किया जाता है। बात करते हैं इस कमीशन की। ये एक बायलैटरल कमीशन है जिसमें भारत और पाकिस्तान दोनों के ही मेंबर्स होते हैं। इंडस वाटर ट्रीटी 1960 के तहत इसे बनाया गया। इन्हें साल में एक बार मिलना होता है, एक बार India में, दूसरी बार पाकिस्तान में। इनका काम ये होता है कि दोनों ही सरकारों को कोई समस्या है अगर इस ट्रीटी के बारे में तो उसे स्टडी करना, रिपोर्ट को जांचना, डिस्प्यूट होता है पानी की शेयरिंग को लेकर तो उसे रिजॉल्व करना, टेक्निकल विजिट करना प्रोजेक्ट्स को लेकर जो नदियों पे बनाए जा रहे हैं, और 5 साल में एक बार टूर करना इन सभी नदियों के आसपास के जो प्रोजेक्ट्स हैं उन पर कि कहीं पानी की बंटवारे को लेकर कोई दिक्कत तो नहीं है। यूएनईपी एट 50 के बारे में है। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, यूएनईपी का कुछ 50 हुआ होगा। एग्जैक्टली यूएनईपी 50th anniversary 2022 में 2022 में ऑब्जर्व कर रहा है, सेलिब्रेट कर रहा है। यूएनईपी का फुल फॉर्म है United Nations Environment Programme. UNEP एक लीडिंग ग्लोबल एनवायरमेंटल अथॉरिटी है। नाम से आपको क्लियर हो रहा होगा कि एनवायरमेंटल इश्यूज को ये दुनिया भर में हैंडल करते हैं, जिसे एस्टैब्लिश किया गया था फिफ्थ ऑफ जून 1972 को। इनका काम क्या होता है? ये दुनिया भर के लिए एनवायरमेंटल एजेंडा सेट करते हैं, क्या करना है क्या नहीं करना है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट करते हैं और ग्लोबल लेवल पे एनवायरमेंट के प्रोटेक्शन को एडवोकेट करते हैं। ये कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स जारी करते हैं जो अक्सर एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि emission gap report, adaptation gap report, global environmental outlook, frontiers, invest into healthy planet. इनके कुछ मेजर कैंपेन्स हैं जो ये रन करते हैं, like beat pollution, UN 75, world environment day, wild for life. Headquartered है कीनिया के नैरोबी में। अगर आप इनके अचीवमेंट्स को देखना चाहें तो यूएनईपी 193 मेंबर स्टेट्स और बाकी के स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर लगातार दुनिया भर में जो एनवायरमेंटल चैलेंजेस हैं उन्हें हैंडल करने की कोशिश करता रहा है। इन्होंने 15 मल्टीलैटरल एनवायरमेंटल एग्रीमेंट्स साइन करवाए हैं जो कि इनकी कुछ इंपॉर्टेंट अचीवमेंट्स में से हैं। हमारा next article major non NATO ally के बारे में है, जिसे एम एन एन ए कहा जाता है। आप चाहें तो इसे मना बोल सकते हैं। रिसेंटली यूएस ने कतर को एम एन एन ए यानी कि मना का स्टेटस दे दिया है।
ये एक डेजिग्नेशन है जो यूनाइटेड स्टेट्स अपने कुछ क्लोज अलाइज को देता है, सबको नहीं। देखिए, नाटो मेंबर बनने का मतलब होता है आप एक सिग्निफिकेंट अलाई हो जाते हैं इन सभी कंट्रीज के जो नाटो में हैं। इसका एक कलेक्टिव सिक्योरिटी का कॉन्सेप्ट है नाटो का, मतलब नाटो के एक मेंबर के ऊपर हमला सभी लोगों के ऊपर हमला माना जाता है। अगर किसी को M N A, M N N A में शामिल कर लिया गया, यानी मना में शामिल कर लिया गया, तो वो उस लेवल पे तो नहीं पहुंचते, फिर भी काफी क्लोज माने जाते हैं। तो कोई भी ऐसा देश जिसका स्ट्रेटेजिक लिंकेज बहुत स्ट्रांग है यूएसए की आर्म फोर्सेस के साथ, लेकिन वो नाटो का मेंबर नहीं है, तो उसे मना का डेजिग्नेशन दे दिया जाता है। अगर किसी कंट्री को मना का डेजिग्नेशन मिल गया तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि यूएसए के वॉर रिजर्व्स वो अपने पास रख सकते हैं। मतलब यूएसए उन्हें कह देगा कि आप अपने पास रख के रखो, जब जरूरत होगी तो हम यहां से उठा लेंगे और इस्तेमाल कर लेंगे। मना स्टेटस वैसे तो काफी प्रिविलेज की बात है मिलिट्री और इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से, लेकिन इससे जो नाटो की कंट्रीज हैं वो अपनी ओर से कोई कमिटमेंट नहीं करते उस देश के लिए, काइंड ऑफ प्रिविलेज ही मान लीजिए। इंडिया मना का स्टेटस नहीं रखता यूएसए के लिए, हम यूएसए के साथ इस लेवल पे अलाइड नहीं है। Next article international court of justice के बारे में है। युगांडा को डीआरसी यानी कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो को 325 मिलियन डॉलर्स देने होंगे रिपेरेशन के तौर पे, कंपनसेशन के तौर पे। जो कॉन्फ्लिक्ट 1998 से 2003 के बीच में चला, उससे जो डैमेज हुआ पर्सन का, जिसमें loss of life, rape, child soldiers का रिक्रूटमेंट, सिविलियंस का डिस्प्लेसमेंट, ये सब शामिल है, उसके लिए ये पनिशमेंट दी गई है युगांडा को। ये अभी हाल ही में जजमेंट आया है ICJ, international court of justice का। आईसीजे एक जुडिशियल ऑर्गन है यूनाइटेड नेशंस का, 1945 में इसे बनाया गया था और ये 1946 के अप्रैल से काम कर रहा है। ये देखिए हेग नीदरलैंड्स में सिचुएटेड है और छह ऑर्गन्स में से ये एकमात्र ऐसा ऑर्गन है जो कि यूएसए में नहीं है। सभी यूएन मेंबर्स इसके मेंबर होते हैं। इसमें 15 जज होते हैं जिन्हें 9 सालों के लिए चुना जाता है यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली और सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा। ऑफिशियल लैंग्वेज है इंग्लिश और फ्रेंच। कोर्ट का काम है कि इंटरनेशनल लॉ के बेसिस पे लीगल डिस्प्यूट्स को सेटल करना और एडवाइजरी ओपिनियन भी देना अगर उनके पास कोई मुद्दा आता है तो। ये केवल ऐसे ही डिस्प्यूट्स को सुनते हैं जो इनके पास लाए जाएं, कोई सुओ मोटो डिसीजन ही नहीं लेते, कोई मुद्दे को खुद से नहीं उठाते। कई सारे सब्जेक्ट मैटर ये हैंडल करते हैं, like sovereignty, boundary dispute, maritime dispute, trade, natural resource, human right, treaty violation, treaty interpretation और बहुत कुछ। इसमें देखिए जो डिस्प्यूट की पार्टीज होती हैं वो केवल स्टेट हो सकती हैं। मैं या आप जाके आईसीजे में केस नहीं कर सकते कि हमारे पड़ोसी ने हमारा रास्ता रोक रखा है या उसने हमारे घर के सामने कचरा फेंक दिया। इस प्रकार के केसेस वो नहीं देखेंगे। किसी वो इंडिविजुअल का केस नहीं लेते, वो किसी एक देश का केस लेते हैं। और हाँ, ऐसा हो सकता है कि कोई एक देश अपने किसी एक इंडिविजुअल का मामला उठा के किसी दूसरे देश के खिलाफ केस कर दे कि उन्होंने हमारे इस इंडिविजुअल के खिलाफ हैरेसमेंट किया है या कोई दिक्कत क्रिएट करी है, लेकिन पार्टी स्टेट ही होनी चाहिए। ठीक है, आर्टिकल 94 यूएन चार्टर का ये कह रहा है कि जो भी डिसीजन आईसीजे लेगा वो बाइंडिंग होगा, फाइनल होगा और उसकी कोई अपील नहीं की जा सकेगी।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल काटसा के बारे में है। S four hundred defence system जो India खरीद रहा है अपनी सिक्योरिटी के पर्पज से, रशियन एम्बेसडर अभी जो अभी हाल ही में India के लिए आए डेनिस एलिपो, उन्होंने कहा कि यूएस सैंक्शंस के लिए India को चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, इससे India के मिलिट्री टेक्निकल कोऑपरेशन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। यूएस लगातार India के ऊपर दबाव बनाता रहा कि हम रशिया के साथ S four hundred defence system ना खरीदें, नहीं तो वो हमें काटसा के तहत सैंक्शन करेंगे, जिसका फुल फॉर्म है countering America's adversaries through sanctions act, जिसे 2017 में लाया गया था। वॉशिंगटन 2016 के बाद से इस प्रकार के कानून की बात कर रहा था और रशिया से जब हमने डील साइन की 2016 में, तभी से यूएसए काफ़ी ज़्यादा इस बात को लेकर चिंतित था कि आप उनके साथ डिफेंस डील क्यों साइन कर रहे हैं। और फिर जब 2017 में उनका कानून आ गया तब तो उन्होंने एक हथियार बना लिया इसे। तो यूएस काटसा लॉ के माध्यम से चाइना और टर्की को भी इस प्रकार की डील्स के लिए, एस फोर हंड्रेड की डील के लिए सैंक्शन कर चुका है। यद्यपि India को लेकर यूएसए का रवैया हमेशा से काफ़ी नर्म रहा है, उन्होंने कहा कि ठीक है, ये आपके इंटरेस्ट में है, आप खरीदना चाहते हैं तो खरीद लीजिए। एस फोर हंड्रेड एक surface to air missile system है, आप इसे शॉर्ट में सैम बोल सकते हैं, जिसे रशिया बनाता है। सैम M L R, M L R का मतलब यहाँ पे है modern long range surface to air missile. ये दुनिया का बहुत ही एडवांस डिफेंस सिस्टम माना जाता है। अमेरिका का जो डिफेंस सिस्टम है जिसे थाड कहा जाता है, जिसे जापान, साउथ कोरिया जैसे देश इस्तेमाल करते हैं, terminal high altitude area defence system, S four hundred को इससे ज़्यादा एडवांस माना जाता है। ये डील इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। हम अमेरिका के प्रभाव में या दबाव में काम नहीं करते, ये इस चीज़ को इंश्योर करता है और ये दिखाता है कि India सॉवरेन है, हमारे ऊपर कोई भी दबाव हो हम अपनी रिलेशन स्टैब्लिश कर सकते हैं जिस देश के जैसे साथ चाहें वैसे। ये हमारी नेशनल इंटरेस्ट और नेशनल सिक्योरिटी को भी इंश्योर करेगा। काटसा का वही फुल फॉर्म है, countering America's adversaries through sanctions act, 2017 में आया था, जिसके जरिए अमेरिका रशिया के डिफेंस और इंटेलिजेंस सेक्टर को प्रभावित करने की कोशिश करता है और उनके साथ किसी भी डील को रोकता है। हमारा next article world food programme के बारे में है। India ने वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है, पचास हजार मीट्रिक टन वीट जो India ने कमिट किया था कि हम अफगानिस्तान को भेजेंगे ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के फॉर्म में, उसके लिए ये 22 फरवरी को स्टार्ट किया जाना है। 10 इसको देखिए पूरा होस्ट कर रहा है world food programme W F P. 10 metric ton के 5 खेप में इसे डिवाइड कर देगा डब्ल्यू एफ पी और अलग-अलग जगहों पे भेजेगा। बात करते हैं U N W F P की। ये फूड असिस्टेंस ब्रांच है यूएन की, 1961 में ये बनी थी। यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट ग्रुप का हिस्सा है और एग्जीक्यूटिव कमेटी का भी हिस्सा है। ये दुनिया से फूड, जो फूड की प्रॉब्लम है उसे एलिमिनेट करने की कोशिश करते हैं और फूड एड के लिए कोशिश करते हैं। जो W F P food aid है ये माइक्रो न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी को, चाइल्ड मोर्टेलिटी को कम करना, मैटरनल हेल्थ को इंप्रूव करना, डिसीज को कॉम्बैट करना, एच I V AIDS को काउंटर करने के लिए भी लगातार प्रयास करते हैं। वर्ल्ड हंगर मैप ये
World food programme Alibaba cloud के साथ मिलकर बना रहा है। ये अलीबाबा का ही एक कंप्यूटिंग आर्म है। इसके माध्यम से 2030 तक हम पता करेंगे, मैप तैयार करेंगे जहाँ कहाँ पे हंगर की प्रॉब्लम ज़्यादा है, कहाँ पर कम है, तो टारगेटेड डिलीवरी करने में आसानी होगी और हम हंगर से और बेहतर तरीके से लड़ पाएंगे।
हमारा next article early harvest agreement के बारे में है। India और ऑस्ट्रेलिया ने अनाउंस किया है कि वो कंक्लूड करेंगे अर्ली हार्वेस्ट एग्रीमेंट या फिर और इसके साथ साथ एक कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट। उसके बाद ये CECA आएगा। होता क्या है कि देखिए, दो देश निगोशिएट कर रहे होते हैं FTA के लिए, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के लिए। उसमें तो बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशंस आ जाते हैं और फ्रीली ट्रेड करने की बात की जाती है। लेकिन उसके पहले जब तक FTA sign ना हो जाए तो कुछ ऐसा अरेंजमेंट बना लिया जाता है कि आप हमारे कुछ प्रोडक्ट्स पे टैरिफ कम कर दो, हम आपके कुछ प्रोडक्ट्स पे टैरिफ कम कर देते हैं। इस प्रकार के एग्रीमेंट को अर्ली हार्वेस्ट एग्रीमेंट कहा जाता है। इसमें इंटरिम एग्रीमेंट में गुड्स, सर्विसेज, ओरिजिन के रूल्स, सैनिटरी और फोटो फाइटोसैनिटरी मेजर्स या कस्टम प्रोसेसेस वगैरह सब कुछ शामिल हो जाते हैं। एग्रीमेंट के तहत India उम्मीद करता है कि इंडियंस को, चाहे वो स्टूडेंट्स हों या फिर प्रोफेशनल्स हों, उन्हें ऑस्ट्रेलिया में जाने के लिए आसानी से वीज़ा मिल जाए। दूसरी ओर ऑस्ट्रेलिया India में वाइन्स और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के मार्केट को एक्सेस करना चाहता है। यद्यपि ऑस्ट्रेलिया भारत में डेयरी, बीफ और वीट के मार्केट को एक्सेस नहीं करेगा क्योंकि ये India में काफ़ी सेंसिटिव सेक्टर्स होते हैं। अगर वीट बाहर से आएगा तो भारतीय किसानों का क्या होगा। बायलैटरल ट्रेड 2021 में 12.5 बिलियन डॉलर का रहा, लेकिन 2022 का जो फाइनेंशियल ईयर है उसके तो पहले 10 महीनों में ही ये ट्रेड 17.7 बिलियन डॉलर पे पहुंच गया है। मतलब ट्रेड बढ़ रहा है। हम ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट करते हैं कोल, गोल्ड और लिक्विड नेचुरल गैस और एक्सपोर्ट करते हैं diesel, petrol, gems and jewelleries.
हमारा next article Pacific island forum के बारे में है। हाल ही में पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ जो माइक्रोनेशियन कंट्रीज में बढ़ी है और टोंगा जो अर्थक्वेक आया टोंगा में, उसकी वजह से ये ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी एक्टिव हो गया है। अभी हमने आर्टिकल डिस्कस किया था कि सोलोमन आइलैंड में अमेरिका अपनी एम्बेसी खोलने वाला है ताकि चाइनीज इन्फ्लुएंस को कम कर सके। कई तरीके की एक्टिविटीज़ वहाँ पे चल रही हैं। जो पैसिफिक आइलैंड का रीजन है, आप उन्हें तीन हिस्सों में ब्रॉडली कैटेगराइज कर सकते हो, माइक्रोनेशिया, पॉलिनेशिया और मेलानेशिया। इन्हीं कैटेगराइजेशन के साथ हम इन्हें स्टडी करते हैं। फर्दर देखिए, जो पैसिफिक आइलैंड फोरम है 1971 से 2000 का ये जो ड्यूरेशन था, 1971 में इसे स्टैब्लिश किया गया था, तब इसका नाम पैसिफिक, साउथ पैसिफिक फोरम हुआ करता था। 1971 में स्टैब्लिश किया गया। जो इंडिपेंडेंट और सेल्फ गवर्निंग स्टेट्स हैं साउथ पैसिफिक में, उनके हेड ऑफ द स्टेट यहाँ पे मिलते हैं और कॉमन कंसर्न्स को डिस्कस करते हैं। 18 मेंबर हैं इस पैसिफिक आइलैंड फोरम में। Australia, Cook Island, Federated States of Micronesia, Fiji, French Polynesia, Kiribati, Nauru, New Caledonia, Caledonia, New Zealand, Niue, Palau, Papua New Guinea, Republic of Marshall Island, Samoa, Solomon Island, Tonga, Tuvalu और वनुआतु। ये नाम मैंने आपके लिए पढ़ दिए। सन 2000 में फोरम के लीडर्स ने बिकेतवा डिक्लेरेशन अडॉप्ट किया, जिसके बाद इसमें कुछ नए एक्शंस इन्वॉल्व किए गए ताकि
जो रीजन है वहां पर ओपन, डेमोक्रेटिक और क्लीन गवर्नमेंट को स्टैब्लिश किया जा सके। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी वाले जो रिजीम हैं उनको कॉन्शियस किया गया, रीजनल पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को इंश्योर किया जाए, सिटीजन्स के लिए इक्वल राइट्स को इंश्योर किया जाए, किसी भी जेंडर, रेस, कलर, क्रीड या पॉलिटिकल बिलीफ के ऊपर जाके। और उसी समय इसका नाम पैसिफिक आइलैंड फोरम रखा गया। हमारा हमारा next article Organisation of Islamic Cooperation के बारे में है। India ने अभी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन को फटकार लगाई उनके कम्युनल माइंडेड स्टेटमेंट को लेकर जो उन्होंने कर्नाटका के हिजाब रो के ऊपर दिया। उनका जो स्टेटमेंट रहा वो डेफिनेटली एक कम्युनिटी को संज्ञान में लेकर दिया गया। India अक्सर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन का जो स्टैंड है उस पर उनकी आलोचना करता रहा है, क्योंकि उनका जो अप्रोच है वो मेजरली वन साइडेड होता है। बात करते हैं ओआईसी के बारे में। ओआईसी को 1969 में फाउंड किया गया था। वर्तमान में इसमें 57 मेंबर स्टेट्स हैं। मैं आपको बता दूं कि यूनाइटेड नेशंस के बाद ये दूसरा सबसे बड़ा इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें कई सारे देशों की सरकारें एक साथ इकट्ठा होती हैं। जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कलेक्टिव वॉइस होती है मुस्लिम वर्ल्ड की, कम से कम ऐसा माना तो जाता ही है। ये कोशिश करते हैं कि दुनिया भर में जो भी मुस्लिम्स हैं उनके इंटरेस्ट को प्रिजर्व किया जाए, इंटरनेशनल लेवल पे पीस और हार्मनी को इंश्योर किया जाए। ओआईसी, इसका एक परमानेंट डेलीगेशन भी रहता है यूनाइटेड नेशंस में और यूरोपियन यूनियन में भी। कुछ एक ऐसे देश हैं जिनको ओआईसी में ऑब्जर्वर स्टेटस मिला हुआ है। मैं नाम बता देता हूं, Central African Republic, Russia, Thailand, Bosnia and Herzegovina, और यहां पर देखिए जो एक अनरिकॉग्नाइज्ड टर्किश साइप्रोइड स्टेट है उसे भी ऑब्जर्वर स्टेटस दिया है ओआईसी ने। मैं आपको बता दूं ये काफी विवादित है because Cyprus का वो हिस्सा जिसे टर्की ने ऑक्यूपाई कर रखा है, देखिए ये टर्की के साउथ में आइलैंड नेशन के फॉर्म में आपको मिलेगा साइप्रस, इसके नदर्न पार्ट को टर्की ने कैप्चर कर रखा है। ये जो टर्किश साइप्रोइड स्टेट है इसे दुनिया का कोई भी देश मान्यता नहीं देता, लेकिन सरप्राइजिंगली ओआईसी ने इसे ऑब्जर्वर स्टेटस दे रखा है। हमारा next article Indo German working group on quality infrastructure के बारे में है। नाम पे जाइए, India और जर्मनी इसमें इन्वॉल्व हैं। ये एक वर्किंग ग्रुप है जो ये देखता है कि काम अच्छे से हो, क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर के फील्ड में इनका फोकस होता है। आधी बात तो आपको क्लियर हो गई। अभी हाल ही में इसकी एट्थ एनुअल मीटिंग हुई है क्वालिटी इंफ्रा पे, जिसे लीड किया गया Indian Ministry for Consumer Affairs के द्वारा, Food and Public Distribution, German Federal Ministry for Economic Affairs और एनर्जी जो उनका है। वर्चुअली इस पूरे मीटिंग को कंडक्ट किया गया। 2013 से ही ये मीटिंग हर साल होती है। यहाँ पे कुछ एरियाज चुने गए हैं जहां पर India और जर्मनी आपस में कोऑपरेट करते हैं, जैसे कि जो भी रिलेवेंट स्टेक होल्डर्स हैं उन्हें एक साथ लेकर आया जाए। जो डाइवर्स टेक्नोलॉजी है उसके सपोर्ट को दोनों देश आपस से आपस में मिलकर ट्रेड के सेगमेंट में इस्तेमाल कर सके। क्या की हाईलाइट्स रही? 2022 के लिए वर्क प्लान है, उसे साइन किया गया। जो प्लान है इसमें कई सारे हिस्सों में हमें कोऑपरेट करना है, जैसे कि क्वालिटी इंफ्रा, टेक्निकल बैरियर्स को ट्रेड में कम करना, प्रोडक्ट सेफ्टी को बढ़ाना और कंज्यूमर प्रोटेक्शन को बढ़ावा देना। कुछ और भी एरियाज हैं जहां पे हमें कोलैबोरेट करना है, जैसे कि mobility, energy, circular economy, smart farming या एग्रीकल्चर, मेडिकल डिवाइसेस, डिजिटलाइजेशन जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इंडस्ट्री और नए टेक्नोलॉजिकल एरिया शामिल हैं, मशीनरी सेफ्टी, मेडिकल डिवाइसेस और इक्विपमेंट और मार्केट सर्विलांस। इन सब एरियाज में India और जर्मनी कोलैबोरेट करना चाहते हैं। हमारा next article Munich security conference के बारे में है, जो कि जर्मनी के म्यूनिक में हुआ। India इसमें पार्ट ले रहा है। म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस एक एनुअल कॉन्फ्रेंस है जहां पे इंटरनेशनल लेवल पे सिक्योरिटी के मुद्दों पर बातचीत होती है। यह बातचीत जर्मनी में 1963 से ही होती रही है। फरवरी में हर साल इस कॉन्फ्रेंस को आयोजित किया जाता है। काफी इंपॉर्टेंट और इंडिपेंडेंट फोरम ही बन चुका है हाल फिलहाल में, जहां पर दुनिया भर के पॉलिसी मेकर्स इकट्ठा होते हैं और एक इंडिपेंडेंट फोरम के तौर पे यहां पर सिक्योरिटी के मुद्दे पर बातचीत करते हैं। 350 सीनियर फिगर्स यहां पर आपको देखने को मिलते हैं 70 कंट्रीज से, जो दुनिया भर में करंट और फ्यूचर सिक्योरिटी चैलेंजेस पर बातचीत करके उनके सॉल्यूशंस को डिस्कस करते हैं। हमारा next article border infrastructure and management scheme के बारे में है। गवर्नमेंट ने इस अम्ब्रेला स्कीम को 2025-26 तक कंटिन्यू किया है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के तहत। सारा पैसा केंद्र सरकार ही खर्च करती है। इसके माध्यम से हम बॉर्डर इंफ्रा को और मजबूत करते हैं ताकि बॉर्डर मैनेजमेंट, पुलिसिंग और गार्डिंग बेहतर हो सके। यहाँ पर जो स्कीम है इसमें बॉर्डर पे इंफ्रास्ट्रक्चर को बेटर किया जाता है, जैसे कि बॉर्डर की फेंसिंग करना, वहाँ पे लाइट्स लगवाना, टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशंस ऑप्ट करना जैसे कि ड्रोन्स वगैरह का इस्तेमाल करना, बॉर्डर रोड बनाना, बीओपी बॉर्डर आउटपोस्ट बनाना, India Pakistan, India Bangladesh, India China, India Nepal, India Bhutan, India Myanmar के बॉर्डर्स जहां पर सिक्योरिटी रिक्वायर्ड होती है वहां पर इन सभी चीजों को डेवलप करने में जो खर्च आता है वो border infrastructure and management scheme के तहत दिया जाता है।
अगला आर्टिकल है हमारा India और पाकिस्तान के बारे में। अभी रिसेंटली हमने न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन से रिलेटेड एक लिस्ट एक्सचेंज की है और साथ के साथ प्रिजनर से रिलेटेड एक लिस्ट एक्सचेंज की है पाकिस्तान के साथ। अब इनके पीछे कारण क्या है? देखिए, हमने एक एग्रीमेंट साइन किया था 1988 में, जिसका नाम है agreement on prohibition of attack against nuclear installation and facility. अब इसके तहत ये दोनों देश आपस में डाटा एक्सचेंज करते ताकि जंग के समय या वैसे भी किसी अटैक के दौरान इन फैसिलिटीज के ऊपर अटैक ना किया जाए, क्योंकि अगर इन फैसिलिटीज के ऊपर अटैक किया जाता है तो लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन देखी जा सकती है दोनों ही कंट्रीज में।
उसके अलावा इस एग्रीमेंट को हमने रेटिफाई किया था 1991 में और यहाँ पे एक और एग्रीमेंट भी साइन किया गया था जिसके तहत हम सिविलियंस, डिफेंस पर्सनल और फिशरमैन से रिलेटेड डाटा को एक्सचेंज करते हैं। मान लीजिए कोई फिशरमैन है, पाकिस्तान से India के वाटर में आ गया है तो उसे अरेस्ट कर लिया जाता है, तो उससे रिलेटेड भी डाटा साल में दो बार एक्सचेंज किया जाता है, जनवरी और जुलाई में। अब इसके लिए भी हमने एक एग्रीमेंट साइन किया था, एग्रीमेंट ऑन कॉन्सुलर एक्सेस, जिसे साइन किया गया था 2008 में। तो यहाँ पे इस आर्टिकल में इतना ही। आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की, जो है हमारा counter terrorism committee executive directorate के बारे में। अभी रिसेंटली India को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की काउंटर टेररिज्म कमेटी का हेड बना दिया गया है। हम 2022 में इसके हेड रहेंगे और India ने एक रेजोल्यूशन मूव किया है जिसके तहत जो आपका ये counter terrorism committee executive directorate है, इसके मैंडेट को चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं हम और इसे अचीव करेंगे हम 31 दिसंबर 2025 से पहले। अब देखिए, ये India के लिए बहुत प्राउड की बात है कि हम हाल फिलहाल में काउंटर टेररिज्म कमेटी को हेड कर रहे हैं। अब इससे India मल्टीलेटरल रिस्पॉन्स को स्ट्रेंथन कर सकता है अगेंस्ट टेररिज्म। उसके अलावा India इंश्योर कर सकता है कि ग्लोबल रिस्पॉन्स जो है टेररिज्म के अगेंस्ट वो अनडिवाइडेड हो और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हो और इसमें किसी तरह की संशय या दुविधा ना हो। अब बात की जाए इस counter terrorism committee executive directorate की, तो इसे एस्टैब्लिश किया गया था 2004 में by the UN Security Council resolution 1535। उसके अलावा जो आपका काउंटर टेररिज्म कमेटी जिसको चेयर कर रहा है हाल फिलहाल में India, इसको यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन 1373 यानी 1373 के अंडर बनाया गया था 2001 में। अब यहाँ पे आपको 2001 से याद आ रहा होगा कि यूएसए में 9/11 की घटना भी इसके लगभग आसपास ही हुई थी, तो ये उसके बैकड्रॉप में ही बनाया गया था ताकि हम फ्यूचर में इस तरह की टेररिस्ट एक्टिविटी को रोक सकें। इन दोनों रेजोल्यूशन के थ्रू हम इंश्योर कर रहे हैं कि वर्ल्ड लेवल पे काउंटर टेररिज्म की एक्टिविटी को और ज़्यादा प्रमोट किया जा सके, चाहे वो एक कंट्री के लेवल पे बात हो, चाहे एक प्रॉपर रीजन के बारे में बात हो या पूरे वर्ल्ड के बारे में बात हो, तो इन सभी लेवल पे हम टेररिज्म को रोकने की कोशिश करेंगे।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.